तो हे गाइस, Realme X के लिए यहाँ पे सी डॉट फोर्टीन का नवंबर मंथ का एक बिग अपडेट यहाँ पे रोल आउट कर दिया गया है। सो गाइस, बहुत बड़े बड़े नए फीचर जो है ऐड होते हुए दिखाई दे रहे हैं इस अपडेट के अंदर। सो गाइस, नवंबर मंथ का अपडेट है और आपको क्या कुछ खास इस चेंज लॉग के अंदर देखने को मिलता है, फुल चेंज लॉग क्या है। तो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे क्लियर कर देना चाहता हूँ, यहाँ पे आर एम अपडेट्स को सारा क्रेडिट जाता है क्योंकि इन्होंने हमें जो है ऑफिशियल पोस्ट किया, Realme का ऑफिशियल पोस्ट। तो गाइस, यहाँ पे जो अपडेट जो है आ चुका है, मीन्स के यहाँ पे रिलीज कर दिया गया है। अभी तक गाइज इसको यहाँ पे रोल आउट होना स्टार्ट नहीं हुआ है क्योंकि अभी तक इसको रिलीज किया गया है। रोल आउट आपको एक से दो दिन के अंदर जो है स्टार्ट हो जाएगा। सो गाइस, क्या है इसका फुल चेंज लॉग, क्या है फीचर्स, गाइस पूरी इन्फॉर्मेशन आपको इस वीडियो के अंदर देखने को मिलने वाली है। सो वीडियो को स्टार्ट करते रहो, आपको बताते हैं। So hey guys, welcome back to another video. So guys, channel को सब्सक्राइब कर लें आगे Realme X के सारे अपडेट्स जानने के लिए। सो गाइस, सबसे पहले यहाँ पे सिक्योरिटी के अंदर आपको देखने को मिलता है टू थाउजेंड ट्वेंटी का जो है अक्टूबर मंथ का सिक्योरिटी पैच। और गाइज आपको पता है ये अक्टूबर मंथ का अपडेट है और गाइज मिला है आपको नवंबर के मंथ में। सो गाइज अक्टूबर नवंबर मिक्स अपडेट आप इसको बोल सकते हो। गाइज ब्लूटूथ के अंदर आपका जो है न्यू जो आइकन है हैंडसेट कॉल आंसर का वो ऐड कर दिया गया है। और गाइज स्क्रीनशॉट के अंदर आपका जो है हॉरिजेंटल के अंदर भी आप जो है लॉन्ग स्क्रीनशॉट कैप्चर कर पाओगे। सो गाइस, नेक्स्ट जो आपको देखने को मिलता है चेंजेस वो है आपका physical key switch on the screenshot setting page. तो गाइज ये एक नया जो की ऑप्शन जो है ऐड कर दिया गया है। उसके बाद गाइज आपको यहाँ पे सेटअप सेटअप मीन्स के सेटिंग के अंदर आपका क्या कुछ देखने को मिलता है। सेटिंग के अंदर गाइज आपको देखने को मिलता है यहाँ पे super power saving saving mode का, जो कि बहुत ही ज़्यादा बड़ा अपकमिंग फीचर था जिसकी बहुत ज़्यादा डिमांड भी आ रही थी, बहुत ज़्यादा लोग बेसब्री से वेट कर रहे थे। तो गाइज फाइनली ये फीचर ऐड कर दिया गया है और धीरे धीरे करके सभी डिवाइसेस के अंदर ये जो फीचर है ऐड किया जा रहा है। सो गाइज नेक्स्ट हमें देखने को मिलता है added a switch to enter the drawer popup into input method. तो गाइस इनपुट मेथड का जो पॉपअप विंडो है वो आपका यहाँ पे ऐड कर दिया गया है ड्रॉयर मोड के अंदर। तो गाइस जब आप ड्रॉयर मोड के अंदर एंटर करते हो तो उसके अंदर आपका यहाँ पे शो हो जाता है ये नया ऑप्शन। तो गाइस आइकन सिंकिंग फंक्शन एक नया ऐड कर दिया गया है। मुझे बेसिकली इसके बारे में पता नहीं है कि क्या ये फीचर है, सो गाइस माफ़ी चाहूँगा इसके लिए। तो गाइस नेक्स्ट जो फीचर है आपका added a switch to enable eye come eye protection mode from sunset to sunrise. Guys same same जो चेंज लॉग आपको देखने को मिल रहा है अक्टूबर मंथ का सभी डिवाइसेस के अंदर, जिन जिन डिवाइसेस के अंदर अक्टूबर का अपडेट मिला है तो गाइस सेम सेम ही चेंज लॉग देखने को मिल रहा है। सो गाइस ये आपको पता चल गया कि सनसेट टू सनराइज में कन्वर्ट करने के लिए यहाँ पे एक नया ऑप्शन एनेबल कर दिया गया है आपके जो है आई प्रोटेक्शन के अंदर।
आई कंफर्ट के अंदर। सो गाइस नेक्स्ट जो है quick guide function at bottom of the battery. तो bottom of the battery, battery के अंदर बॉटम में आपको जो है नए जो शॉर्टकट्स ऐड कर दिए गए हैं आपके जो है सेटिंग के अंदर। और गाइस साथ में नेक्स्ट अगर बात करें तो added a quick guide function at the bottom of do not disturb. Do not disturb mode के अंदर भी आपका एक नया जो क्विक गाइड का ऑप्शन जो है बॉटम में ऐड कर दिया गया है। और इसके बाद गाइस नेक्स्ट जो हमें देखने को मिलता है वो है आपका shortcut guide function added safe. तो गाइस ये एक नया फंक्शन ऐड किया गया है और नई ऑप्शन ऐड की गई है। तो गाइस यहाँ पे जो है fix the problem that the colour temperature adjustment will fail with low probability after removing the eye protection mode. So guys ये आई कंफर्ट मोड के अंदर यहाँ पे कुछ मीन्स के फिक्स किया गया है इशू को। और गाइस फोटोज एल्बम के अंदर जो आपको देखने को मिलता है क्रिएट फंक्शन एक नया ऐड कर दिया गया है आपके जो सलूप ऐप के अंदर जो है एडिटिंग क्रिएशन के अंदर। सो गाइस नेक्स्ट जो देखने को मिलता है fix the issue and of an extremely low probability of splash screen when entering the album. जब आप एंटर करते थे एल्बम के अंदर तो आपका स्क्रीन फ्लिकरिंग का इशू आ रहा था। तो गाइस काफ़ी सारा आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी, उसको यहाँ पे फाइनली आज फिक्स कर दिया गया है। नेक्स्ट जो आपको देखने को मिलता है guys problem of a low probability crash when browsing album. तो गाइस जब आप एल्बम को ब्राउज करते थे तो गाइस तब आपको काफ़ी सारे मीन्स के क्रैशिंग के भी इश्यूज आ रहे थे। तो गाइस लो प्रोबेबिलिस्टिक इशू आ रहा था, तो गाइस उसको यहाँ पे फिक्स कर दिया गया है। नेक्स्ट गाइस सिस्टम के अंदर आपको देखने को मिलता है fix the problem of a low probabilistic of phone mobile phone stuck during multiple moves. तो गाइस ये सारा कुछ चेंज लॉग था आपको देखने को मिलता है आपके Realme के X के अंदर। सो गाइस ये फुल चेंज लॉग आपको वीडियो कैसी लगी, कौन सा अपडेट आपको, कौन सा फीचर आपको अच्छा लगा ज़्यादा, सो गाइस कमेंट करके जरूर से बता देना। कौन सा आपके पास जो है अपडेट रन कर रहा है, आपको अपडेट मिला या नहीं, कमेंट बॉक्स में जरूर से एक बार बता देना। मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में।